कितने हैं, total number of digits कितने हैं मेरे, 4 और 2, 4 plus 2, 6, तो अगर मेरे पास 6 digits है, तो 6 minus 1, that is 5 dash में ले लिका हूँ यहाँ पे, अगर मेरे पास 6 digits है, तो मैं 5 dash ले लूँगा, बास समझ रहे हैं, number of digits minus 1, उतने dash मुझे ले लेने हैं सबसे पहले, उसके बाद मैं इस dash में कुछ numbers fill करूँगा, ठीक है, देखिए का कैसे, first dash में मैं क्या fill करता हूँ, दोनों ही number के first digit का product, first dash में fill करते हैं, दोनों ही number के first digit का product, इन दोनों number का first digit क्या है, 6 है पहले नमबर का 1st digit और 3 है दूसरे नमबर का 1st digit इनका product that is 6, 3 is a 18 मैं यहाँ पर fill कर देता हूँ बास समझ रहे हैं उसके बाद last dash में हम क्या fill करते हैं दोनों ही नमबर के last digit का product दोनों ही नमबर का last digit क्या है 2 और 4 4, 2 is a 8 तो last वाले dash में हम लोग fill करते हैं दोनों ही नमबर के last digit का product ठीक है उसके बाद इन तीनों dash में मैं कुछ fill करूँ रहा है and we'll get the answer देखिए अगर कैसे क्या fill करते हैं इसमें सबसे पहले second dash की अगर बात करें तो हम यहाँ से start करते हैं 6 से 6 is multiplied by 4 तो 64 जा 24 plus 1 is multiplied by 3 that is 3 24 plus 3 that is 27 में यहाँ पे fill करूँगा but requirement क्या है कि हर dash में बस एक ही डिजिट आप fill कर सकते हैं बाकी के digits आपके carry में जाएगे और exception क्या है आपको कहें कि सरी हाँ तो आपने 2 digits फिल किये है तो यहाँ पे 2 digits इसलिए फिल किया है क्योंकि यह 1 कहीं carry में जा नहीं सकता था बास समझ रहे हैं अगर मेरा यह 1st dash है तो वहाँ in all cases I have to accommodate whatever I get as a product बास समझ रहे हैं तो यहाँ पे क्या रहे 24 plus 3 27 तो 7 में यहाँ लिखूँगा और 2 will grow as a carry बास समझ रहे हैं उसके बाद second dash के लिए हम लोग यहाँ से और आगे move करते हैं 1 तक हमने देखा है अभी अब 1 से आगे move करते हैं तो 7 is multiplied by 3 and 1 is multiplied by 4 7 3 is at 21 plus 1 into 4 is 4 21 plus 4 क्या हो जागा मेरा 25 25 में यहाँ क्या लिखेंगे 5 ठीक है और 2 will grow as a carry तो 2 carry में चला गया ठीक है उसके बाद next dash next dash कैसे fill करेंगे तो हम 7 से और आगे move करते हैं 7 से आगे move करते हैं तो देखेगा क्या करेंगे 2 is multiplied by 3 2 को हम 3 से multiply करते है और 7 को हम multiply करते है 4 से 2 3 जा क्या हो जाएगा 6 plus 7 4 जा 28 6 plus 28 क्या हो जाएगा 34 34 में से 4 मेरा आ जाएगा यहाँ and 3 will go as a carry बास समझ रहे हैं? उसके बाद बस simply अगर मैं इसे add up कर देता हूँ तो we'll get the answer. देखिएगा कैसे? 8, 4, 5, 3 is 8, 7, 2 is 9 and 18 plus 2 is 20 तो मेरा final answer हो जाएगा 209, 848 बास समझ रहे हैं? similarly मैं इस question को अगर solve करता हूँ देखिए गड़ी इस problem को total number of digits कितने है? 4 plus 2, 6 तो dashes कितने लेंगे मुझे? 6 digits हैं तो dash कितने लेंगे? 5 तो सबसे पहले मैं 5 dash ले लेता हूँ 3, 4 and 5 पहले dash में मैंने क्या बताया? क्या फिल करते हैं? पहले dash में फिल करते हैं दोनों ही number का first digit का product. First dash दोनों number का first digit का product. क्या हो जाएगा? first digit इसका 5 है, इसका 4 है. 5, 4 जा, 20 is filled in the first dash. और पहले dash में हम कितने भी digits फिल कर सकते हैं? रेस्टिक्शन नहीं है कि बस एक ही digit आना चाहिए क्योंकि पहले dash में हम क्या ही नहीं नहीं सकते हैं. तो 5, 4, 20 is written in the first dash. उसके बाद क्या फिल करते हैं हम लोग? last dash फिल करते हैं. कैसे? last dash is filled by multiplying the, getting the product of the last digit of the two numbers. क्या है? 2 और 5. 5 to 10. लेकिन 10 यहां डारेक्टली नहीं लिख सकते हैं. एक लिखेंगे 0 and 1 will go as a carry. बस समझ रहे हैं? ठीक है. next. उसके बाद इस second dash में फिल करना है. second dash हम लोग कैसे फिल करते हैं? यहां से start करते हैं. 5 is multiplied by 5 and 3 is multiplied by 4. 5, 5 जा 25 plus 3, 4 जा 12. 25 plus 12 क्या हो जाएगा? 37. तो 7 यहां आ जाएगा and 3 will go as a carry. बस समझ रहे हैं? next. next में क्या करेंगे? अब यहां से, इस dash के लिए हम लोग क्या करेंगे? यहां से आगे बढ़ते हैं. 3 तक हम ने देखा, आगे बढ़ते हैं. 7 को consider करते हैं. तो 7 is multiplied by 4 and 3 is multiplied by 5. 7, 4 जा 28. प्लस 3, 5 जा 15. 28 प्लस 15 is 43. 43 का 3 यहां आ जाएगा और 4 आ जाएगा as a carry. बस समझ रहे हैं? अब मैंने 7 तक देखा. अगले dash के लिए क्या करेंगे? 7 से और आगे बढ़ेंगे. 7 से और आगे बढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा? 2. तो 2 is multiplied by 4, that is 8, plus 7 is multiplied by 5, that is 35. और 8 प्लस 35 क्या हो जाएगा? 8 प्लस 35 is 43. तो 3 यहां जाएगा और 4 विल गो ऐसा carry. और answer में कैसे मिलता है? इसका answer ऐसे मिल जाएगा? कि we simply sum it up. Sum करेंगे तो क्या हो जाएगा? 0, 3 प्लस 1 is 4, 4 प्लस 3 is 7, 7 प्लस 4 is 11, 1 और 1 चला जाएगा carry में. 20 प्लस 3 प्लस 1, that is 24. तो answer हो जाएगा मेरा 2, 4. अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छा लगा, पसंद आया, तो आप मेरे इस चैनल को subscribe कर लीजिए और हमारे आगे आने पाले अपडेट्स के लिए मेरे चैनल पे बने रहे हैं, thank you.